Hello everyone, welcome to the official channel of Vector Educators. This is Neelam and today we are going to discuss the Hindu editorial. So let's get started. So the title is Caution Pays. Caution मतलब होता है सावधानी या जिसे हम कहते हैं सतर्कता। सो ये जो सावधानी एंड सतर्कता हम बरत रहे हैं ये पे करेगी या पे कर रही है, इसका फल हमें मिल रहा है, रिजल्ट देखने को मिल रहा है। जैसे हम कहते हैं ना हार्ड वर्क पेज, कि हार्ड वर्क करेंगे, मेहनत करेंगे तो ये पे करता है, मतलब हार्ड वर्क का हमेशा रिजल्ट मिलता है। वैसे यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो सतर्कता हम बरत रहे, जो सावधानी हम रख रहे हैं, एंड बात किस पर की जा रही है, इस covid 19 ये जो वैश्विक महामारी है इसी से रिलेटेड। सो इसके कंटेक्स्ट में uh, बोला जा रहा है कि ये जो कॉशन या हम सावधानी बरत रहे ये पे कर रही है। ऑन सेंटर्स, सेंटर की covid 19 surveillance guidelines, and surveillance का मतलब यहाँ पर होता है निगरानी या जिसे हम कह सकते हैं ऑब्जर्वेशन, किसी चीज़ का क्लोज ऑब्जर्वेशन या हम इसे कह सकते हैं मॉनिटरिंग। सो सेंटर की का जो क्लोज ऑब्जर्वेशन है, गाइडलाइंस है, इसकी बात यहाँ पर की जा रही है। The centre surveillance guidelines, centre की जो ये सर्विलेंस ऑब्जर्वेशन गाइडलाइंस है, शुड बी टेकन सीरियसली। यहाँ पर देखेंगे शुड आया है, इसके साथ बी आया है, इसलिए वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया है। सिर्फ शुड होता तो शुड, शुड के साथ सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती, क्योंकि यहाँ पर शुड के साथ बी वर्ब है, सो बी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा यहाँ पर। So should be taken seriously, seriously लेनी, ले जानी चाहिए। Even as vaccination rolls out, मतलब बोला जा रहा है कि वैक्सीनेशन आ भी जाता है, ये covid 19 पर बोला जा रहा है कि covid 19 ये जो महामारी है इसका वैक्सीनेशन आ भी जाता है, मेडिसिन रोल आउट हो भी जाती है। रोल आउट का मतलब होता है लॉन्च या स्टार्ट करना, किसी चीज़ की शुरुआत करना, इनिशिएट करना। सो रोल आउट हो भी जाती है, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पर सतर्कता बरतने की ज़रूरत होगी। सो, आगे देखते हैं on a threshold of a new year. अब ये जो थ्रेशोल्ड वर्ड है इसे दो तरीके से यूज किया जाता है। थ्रेशोल्ड का मतलब इंटेंसिटी या मैग्नीट्यूड भी होता है, लेकिन यहाँ पर इसका जो मतलब है ये होगा डोर स्टेप या जिसे हम कह सकते हैं एंट्री या अप्रोच। मतलब कि जो न्यू ईयर है ये आने ही वाला है, अब तो एक ही दिन बचा हुआ है, मतलब थ्रेशोल्ड हम जिसे हिंदी में कह सकते हैं दहलीज, बिल्कुल न्यू ईयर जो है ये दहलीज पर ही है कि बिल्कुल आने ही वाला है। द कोविड पैंडमिक मतलब कि ये वैश्विक महामारी no longer seems terrifying to many, मतलब ये अब इस पैंडमिक से, इस महामारी से ज्यादा लोग डर नहीं रहे हैं। टेरिफाइंग मतलब होता है फ्राइटनिंग या जिसे हम कह सकते हैं फियर, मतलब लोगों में डर पैदा करना, या जिसे हम कह सकते हैं ग्रूसम। सो अब ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अब ज़्यादा लोग इस डिसीज से डर नहीं रहे। एज ओवरऑल केसेस, ये जो केसेस है covid 19 के, maintain a downward trajectory. Trajectory का मतलब होता है पाथ, या हम जिसे कह सकते हैं रूट। सो इसका ये जो पाथ है, ये जो रूट है, ये कैसा हो चुका है, डाउनवर्ड हो चुका है। मतलब आपने देखा होगा कि नंबर ऑफ जो केसेस है covid 19 के, अब ये ज़्यादा सुनाई नहीं दे रहा है, मतलब कि कम हो रहा है। इसका जो ग्राफ है, ट्रेजेक्ट्री मतलब यहाँ पर हम एज अ ग्राफ भी ले सकते हैं कि इसका जो ग्राफ है, ये ग्राफ कैसा है, डाउनवर्ड है, अब नीचे की तरफ जा रहा है। And a massive vaccination, massive मतलब होता है काफ़ी बड़ा, या जिसे हम कह सकते हैं ह्यूज, या इसके लिए हम यूज कर सकते हैं एनॉर्मस, भारी भरकम, काफ़ी बड़ा, या यहाँ पर और भी वर्ड्स होंगे, जिगैंटिक या जायंट भी आप इसे कह सकते हैं, या कोलोजल भी इसे आप कह सकते हैं। तो ये जो सारे वर्ड्स है ये मैसिव की प्लेस पर आप यूज कर सकते हैं, ये सारे मैसिव के सिनोनिम्स होंगे, gigantic, giant, colossal, huge, enormous. So बोला जा रहा है कि and a massive vaccination programme, vaccination मतलब होता है टीकाकरण, प्रोग्राम मतलब कि कार्यक्रम। सो यहाँ पर एक बड़ा सा काफी ह्यूज वैक्सीनेशन प्रोग्राम इस सेट बिल्कुल रेडी है to roll out, roll out होने के लिए, लॉन्च होने के लिए, शुरू होने के लिए। सो एक बार फिर से देख लेते हैं यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, क्योंकि अब न्यू ईयर बिल्कुल दहलीज पर ही है, बिल्कुल एंट्री गेट पर ही खड़ा है, मतलब आने ही वाला है। अब covid 19 पेंडेमिक से ज़्यादा लोग टेरिफाई नहीं हो रहे, डर नहीं रहे, क्योंकि इसका जो ग्राफ है, ये ग्राफ कैसा है, डाउनवर्ड है, नीचे की ओर जा रहा है, मतलब केसेस जो है covid 19 के ये काफ़ी कम आ, सुनने में आ रहे हैं। एंड इसके साथ साथ केसेस कम हो भी रहे हो रहे हैं, एंड साथ में इसका मैसिव मतलब बहुत बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी बिल्कुल रेडी है लॉन्च होने के लिए। अब आगे देखते हैं, normal life has resume. Normal जो लाइफ है ये रेज्यूम हो चुकी है, एंड रेज्यूम का मतलब होता है रीस्टार्ट हो चुकी है, है ना। पहले आपने देखा होगा कि लॉकडाउन के दौरान सारे घर में रहते थे, ऑफिसेस सारे बंद थे, लेकिन अब देखा धीरे धीरे नॉर्मल लाइफ कैसी हो रही है, रीस्टार्ट हो रही है, फिर से शुरू हो रही है। रेज्यूम का मतलब होता है start again. So resume in substantial, substantial मतलब होता है कंसिडरेबल, काफी बड़े या इंपॉर्टेंट मेजर में, इसे हम कह सकते हैं सब्सटेंशियल मतलब इंपॉर्टेंट मेजर में। अब बोला जा रहा है क्यों इंपॉर्टेंट मेजर कौन कौन से, तो देखिए यहाँ पर ये हाइफन लगाया। अब यहाँ पर पता चलेगा कि क्या क्या चीजों को बोला जा रहा है। There is a scaling up of long distance travel, scale up, scaling up, यहाँ पर इसे हम कह सकते हैं ये एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है टू इंक्रीज इन साइज।
जिसका मतलब होगा to increase in size, size में बढ़ जाना। सो, कि, किस चीज़ का स्केलिंग अप हुआ है? लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल, मतलब लोग लॉन्ग डिस्टेंस भी ट्रेवल कर रहे हैं या करना शुरू कर दिया है लोगों ने। Elections have been held, elections भी हेल्ड हो चुके हैं, मतलब हो, हो गए हैं। हैव आया है, हैव के साथ बिन आया है, इसलिए यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है। होल्ड जो होता है, होल्ड का थर्ड फॉर्म होता है ये हेल्ड, होल्ड हेल्ड, सेकंड भी हेल्ड होता है, थर्ड भी यहाँ पर हेल्ड होता है। सो हैव बीन हेल्ड हो चुके हैं। एंड मास, मास मतलब होता है आ, काफ़ी बड़े, आ, इसमें कह सकते हैं काफ़ी बड़े अमाउंट में हम कह सकते हैं या ह्यूज अमाउंट में। प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट मतलब क्या होता है? अपोजिशन, किसी चीज़ को अपोज करना, किसी चीज़ को रेजिस्ट करना हम कह सकते हैं या विरोध करना। तो ये जो मास, मास मतलब क्या होता है? एक साथ बहुत सारे लोग प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, आर बीइंग ऑर्गेनाइज, ये ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं। अब ये जो मास प्रोटेस्ट है ये किसके सेंस में यूज किया जा रहा है? जैसा आपने सुना होगा कि दिल्ली के बाहर बहुत सारे पॉइंट्स पर ये फार्मर्स लोगों ने धरने दिए थे या प्रोटेस्ट किया था, क्योंकि गवर्नमेंट ने कुछ रूल्स निकाले थे, कुछ गाइडलाइंस निकाली थी, उसके लिए ये उसे ये फार्मर्स यहाँ पर अपोज कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो उसी के सेंस में यहाँ पर बोला जा रहा है कि मास प्रोटेस्ट भी यहाँ पर शुरू है, बीइंग ऑर्गेनाइज। एंड आपने देखा होगा कि इतने सारा प्रोटेस्ट 25 दिनों और इतने दिनों तक फार्मर्स ने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है, लेकिन एक भी वहाँ पर covid 19 का कोई केस सुनने में नहीं आया कि जो फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं इतनी ज़्यादा मतलब संख्या में, एंड यहाँ पर कोई covid 19 का केस आया हो या किसी को एडमिट किया गया हो। सो इस तरीके से यहाँ पर बात की जा रही है। सो एक बार देख लेते हैं, क्योंकि जो न्यू ईयर है ये बिल्कुल दहलीज पर ही है, एंट्री गेट पर ही खड़ा है, बिल्कुल आने ही वाला है। एंड अब जो लोग हैं ये पैंडेमिक, ये जो वैश्विक महामारी covid 19, इससे बिल्कुल नहीं डर रहे हैं, क्योंकि जो ओवरऑल केसेस है ये ओवरऑल केसेस काफ़ी कम है, डाउनवर्ड है। इसकी जो ट्रेजेक्टरी है, मतलब इसका जो ग्राफ है ये काफ़ी डाउनवर्ड है, नीचे की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड काफ़ी बड़ा ह्यूज एनॉर्मस विशाल एक टीकाकरण प्रोग्राम जो है ये बिल्कुल तैयार है रोल आउट होने के लिए, लॉन्च होने के लिए, शुरू होने के लिए। एंड कहा जा रहा है कि जो नॉर्मल लाइफ थी covid 19 के पहले, लॉकडाउन के पहले जो थी, ये बिल्कुल अब रिज्यूम हो रही है। रिज्यूम मतलब फिर से स्टार्ट हो चुकी है सब्सटेंशियल मेजर्स में। सब्सटेंशियल मेजर मतलब जो कुछ इंपॉर्टेंट पहलू है ये सारे शुरू होने की यहाँ पर बात की जा रही है। There is a scaling up, scaling up मतलब क्या होता है? इंक्रीज होना। Scaling up of long distance travel, पहले लोग डर रहे थे कि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल में नहीं जाना है, डर था इन्फेक्टेड होने का इस covid 19 महामारी से, लेकिन अब लोग लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करने में भी नहीं डर रहे। इलेक्शंस भी हो चुके हैं, हेल्ड किए गए हैं। एंड मास प्रोटेस्ट जो काफ़ी भारी संख्या में किया जा रहा है फार्मर्स के द्वारा, इसकी भी यहाँ पर बात की जा रही है। सो आगे देखते हैं, at the same time and इसी समय पर क्रिटिकल एक्टिविटीज क्रिटिकल मतलब हम कह सकते हैं इंपॉर्टेंट। सो इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज जैसे कि on campus education, on campus मतलब होता है जो कैंपस में होता है, जैसे स्कूल कह सकते हैं, कॉलेज हम कह सकते हैं, यूनिवर्सिटीज कह सकते हैं। सो ये जो on campus education remain, remain mostly suspended. Suspended मतलब क्या है, ये यहाँ पर बिल्कुल रुका हुआ है, मतलब सारी चीजें शुरू हो गई, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ये ऑन कैंपस एजुकेशन अभी रुका हुआ है, सभी को पता है। एंड मेनी सीनियर सिटीजन्स, काफी जो बड़े बुजुर्ग सिटीजन्स है, are unable to access periodic health checkup. And ये पीरियोडिक हेल्थ चेकअप को एक्सेस नहीं कर पा रहे। एक्सेस मतलब अप्रोच नहीं कर पाना, पहुँच नहीं पाना, उसे यूज ना कर पाना। सो एक्सेस मतलब अप्रोच नहीं कर पा रहे। पीरियोडिक जो हेल्थ चेकअप होता है, जैसे मंथली चेकअप होता है या सिक्स मंथ में, ये सीनियर सिटीजन्स नहीं कर पा रहे। अब बोला जा रहा है एनेक्डोटल एविडेंस। अब एनेक्डोटल मतलब होता है कहीं सुनी बातें, जिसे आ, मतलब जिसका कोई प्रूवन फैक्ट नहीं है कि यस ये चीज़ प्रूव्ड है, ये सर चीज़ रियल है, ऐसा नहीं। एनेक्डोटल मतलब होता है जो कहीं सुनी बातें हैं, जो कुछ रिपोर्ट्स हैं या किसी ने देखा है, उस देखे देखे हुई बात पर भरोसा करके जो एविडेंस होता है उसे बोला जा रहा है। तो ये जो कहीं सुना जो एविडेंस है पॉइंट्स कर रहा है, इशारा कर रहा है। पॉइंट्स के बाद देखिए टू का यूज किया जाता है, टू प्रीपोजिशन। ये पॉइंट करता है, इशारा करता है इन्फेक्शन स्प्रेडिंग, इन्फेक्शन स्प्रेड हो रहा है कहाँ पर, in commercial centre. Commercial centre मतलब कह सकते हैं बाजार, market, shopping mall and at work places, काम करने की प्लेसेस पर। सो ये जो कहीं सुनी बातें हैं इनसे हमें समझ में आ रहा है, मतलब पता चलता है कि ये जो इन्फेक्शन है ये कमर्शियल सेंटर मतलब market, shops, shopping mall and work places पर इन्फेक्शन जो है ये स्प्रेड हो रहा है। लेकिन इसका कोई फैक्ट, प्रूवन फैक्ट नहीं है, ये सिर्फ कैसी बात है, एनेक्डोटल है, मतलब कि जस्ट बोली हुई, किसी ने देखी हुई, इस तरीके से। देयरफॉर, इसीलिए, अब देयरफॉर कब यूज किया जाता है, जब किसी का रिजल्ट बताया जाता है। तो ये सारी चीजें हो रही है, इस वजह से there is a long way to go before people can really put the pandemic behind them. So अभी काफी लंबा रास्ता तय करना है, to go before people can really put pandemic behind, मतलब ये जो वैश्विक महामारी है इसे पीछे छोड़ने के लिए अभी काफी लंबा रास्ता तय करना है, मतलब अभी काफी टाइम लगेगा इस पैंडेमिक से के डर से बाहर आने के लिए या इस बीमारी को पीछे छोड़ने के लिए। A large section of population, एक लार्ज सेक्शन, एक बड़े तबके की यहाँ पर बात की जा रही है पॉपुलेशन की। सो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट है ये। सो बात किसकी की जा रही है, large section of, large section की। यहाँ पर पॉपुलेशन सब्जेक्ट नहीं होगा, यहाँ पर ये लार्ज सेक्शन सब्जेक्ट होगा। सो एक बड़ा जो तबका है पॉपुलेशन का, has been able, has been able मतलब कि ये रहा है करने में, कुछ करने में, सच, अ, कह सकते हैं हम लोग, अ, कुछ कर पाया है। क्या यहाँ पर देखते हैं, टू शेल्टर, एंड शेल्टर का मतलब यहाँ पर हो जाएगा प्रोटेक्ट करना।
खुद को प्रोटेक्ट करने में किससे, from corona virus. Particularly, particularly किसकी बात की जा रही है, स्पेशली एल्डर, एल्डरली मतलब जो 60 के ऊपर है, 65 के ऊपर है, 70 के ऊपर है, बड़े बुजुर्ग, and people with morbidities. Morbidities मतलब होता है पीपल विथ, uh, डिसीज, है ना, जिन्हें कोई बीमारी है, uh, हार्ट की बीमारी है, डायबिटीज़ है या, uh, किडनी की डिसीज है, इस तरीके से। सो, ऐसे लोग जो बड़े बुजुर्ग है एंड जिन्हें मॉर्बिडिटीज़ मतलब डिसीज है, तो ये, अ, लार्ज सेक्शन है, ऐसा बड़ा तबका है, मतलब काफ़ी, अ, बड़ी संख्या के जो लोग हैं ये खुद को प्रोटेक्ट कर पाए हैं कोरोना वायरस से, एंड स्पेशली यहाँ बड़े बुजुर्ग और ऐसे लोग जो डिसीज, जिन्हें कोई डिसीज है उनकी यहाँ पर बात की जा रही है। Relaxing the vigil now is bound to prove costly for them. And बोला जा रहा है कि अगर इस विजिल को हम यहाँ पर रिलैक्स कर दें, विजिल मतलब क्या होता है, ये जो वॉच रखा जा रहा है जो कड़ी निगरानी में है, अगर इसे हम रिलैक्स कर दे, इसी में, इसमें ढिलाई बरत दे, is bound to prove costly, and ये कैसा होगा, ये काफी कॉस्टली प्रूव करेगा देम के लिए, मतलब कि लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है ना लास्ट सेक्शन खुद को बचा पाया है कोरोना वायरस से, लेकिन अगर वो इस विजिल, ये जो वॉच है जो कि गवर्नमेंट रख रहा है या हम जो कॉशन पे कर रहे हैं, इसे में अगर हम ढिलाई बरत देते हैं तो ये हमारे लिए काफी महँगा पड़ सकता है। तो एक बार देख लेते हैं इस पैसेज में बोला क्या जा रहा है। बोला जा रहा है कि लास्ट हमने पैसेज में देखा था कि यहाँ पर इलेक्शंस भी हो गए, मास प्रोटेस्ट हो रहे हैं, फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी लोग करने लग गए। फिर बोला जा रहा है एट द सेम टाइम जो इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज है जैसे कि on campus education, school, college, university की बात यहाँ पर की जा रही है, ये रिमेन सस्पेंडेड, सस्पेंडेड है मतलब कि ये अभी भी क्या है, बंद है। एंड बहुत सारे जो सीनियर सिटीजन्स हैं ये अपना पीरियोडिक चेकअप नहीं करवा पा रहे। अब आगे बोला जा रहा है कि जो एनेक्डोटल एविडेंस है, एविडेंस मतलब प्रूफ, ऐसा प्रूफ जब इसको जस्ट कहा सुना है, देखा हुआ है, इसका कोई प्रूवन, प्रूव्ड कोई चीज नहीं है, ये इशारा कर रहा है कि जो इन्फेक्शन है ये इन्फेक्शन कमर्शियल सेंटर मतलब कि मॉल्स में, अ, या शॉप्स, अ, या मार्केट्स में, शॉप्स में या वर्क प्लेसेस पे फैलने की बात यहाँ पर की जा रही है। लेकिन ये सिर्फ अब एनेक्डोटल है, ये कोई प्रूव्ड फैक्ट नहीं है कि सही में ऐसा कुछ हो रहा है। अब इसीलिए बोला जा रहा है कि काफी लंबा रास्ता हमें तय करना है इस पैंडमिक को, वैश्विक महामारी को पीछे छोड़ने के लिए, मतलब अभी भी काफी टाइम लगेगा। अब बोला जा रहा है कि एक बड़ा जो तबका है, एक लार्ज सेक्शन है पॉपुलेशन का, ये खुद को कोरोना वायरस से शेल्टर करने में, प्रोटेक्ट करने में सक्षम रहा है। पर्टिकुलरली बड़े बुजुर्ग लोगों की यहाँ पर बात की जा रही है एंड ऐसे लोग जिन्हें कुछ डिसीजेस है, बीमारियाँ हैं, ये खुद को बचाने में सक्षम रहे हैं। आगे बोला जा रहा है कि अगर ये जो विजिल है, ये जो वॉच है, ये जो कॉशन हम पे कर रहे हैं, इसमें अगर ढिलाई बरत दी जाए तो ये हमारे लिए काफी महँगा पड़ सकता है।
अब बोला जा रहा है इट इज़ एसेंशियल. एसेंशियल मतलब क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, या एसेंशियल के लिए आप यूज कर सकते हैं वाइटल, कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर इसीलिए फॉर द स्टेट्स राज्यों के लिए एंड द सिटीजन्स के लिए, नागरिकों के लिए, टू एकॉर्ड, एकॉर्ड मतलब यहाँ पर हो जाएगा एग्री करना, सहमति जताना या सहमत होना। टू एकॉर्ड, टू आया है, टू के साथ वर्ब की first form, to accord the home ministries guideline, ये जो गृह मंत्री की जो गाइडलाइंस है जो भी, इस पर क्या करें, इसे एग्री करें, इसे एग्री करना या हम कह सकते हैं इसे एक्सेप्ट करें, किस पर, सर्विलेंस पर, सर्विलेंस मतलब ऑब्जर्वेशन, निगरानी पर। कंटेनमेंट, कंटेनमेंट का मतलब यहाँ पर होता है, आपने सुना होगा ना, काफी बार सुना होगा कंटेनमेंट जोन, ऐसा जोन या ऐसा एरिया जहाँ पर इस आ, किसी पर्टिकुलर डिसीज को रोकने की कोशिश की जा रही है, उसे हम कहते हैं कंटेनमेंट, या जिसे यहाँ पर कह सकते हैं कंटेनमेंट मतलब to keep something within limits, किसी चीज को लिमिट्स में रखना, ये होता है कंटेनमेंट। कंटेनमेंट जोन यही होता है कि वहाँ पर ये जो डिसीज है, जो इन्फेक्शन है, इसे लिमिट में रखा जाए। सो निगरानी, फिर विद इन लिमिट्स में रखने की बात की जा रही है, एंड कॉशन मतलब सतर्कता या सावधानी। सो इनकी जो गाइडलाइंस है सर्विलेंस, कंटेनमेंट एंड कॉशन पर, किसके लिए, for January the highest importance, and जनवरी के लिए स्पेशली इसे ज़्यादा एम्फोसिस यहाँ पर ज़्यादा इस पर जोर दिया जा रहा है। क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि न्यू ईयर शुरू होने वाला है एंड न्यू ईयर की पार्टीज एंड ये सारी चीज़ें तो पहले से ही प्लान हो जाती है। सो, यहाँ पर देखिए हाईएस्ट जो है ये एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, इंपॉर्टेंस यहाँ पर नाउन हो जाएगा, ये एडजेक्टिव होगा, एंड इंपॉर्टेंस के लिए द आर्टिकल, हाईएस्ट यहाँ पर एडजेक्टिव है, एंड ये कैसा एडजेक्टिव है, ऑर्डिनल एडजेक्टिव है, जो हमें ऑर्डर बताता है, जिसे हम कह सकते हैं, no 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 sorry sorry sorry, this is not an ordinal adjective, sorry ये नाउन हो जाएगा, ये एडजेक्टिव है, एंड ये कैसा एडजेक्टिव है, ये सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, इस वजह से यहाँ पर द का यूज किया गया है। एक्चुअली गाइस फ्लो फ्लो में आ गया है। सो uh, यहाँ पर बोला जा रहा है कि स्पेशली ये जो गाइडलाइंस है ये जनवरी के लिए एंड ये सबसे ज़्यादा हाईएस्ट इंपॉर्टेंट की इंपॉर्टेंस की होगी। That the UK UK variant, United Kingdom, kingdom word, kingdom word आने की वजह से आर्टिकल द का यूज किया जाता है इन कंट्रीज के आगे, जिस भी कंट्रीज में किंगडम का यूज किया जाता है, या पर्टिकुलर कुछ ही कंट्रीज है जिनके पहले द का यूज किया जैसा जाता है, जैसे इंडिया, रशिया, जापान, इनके आगे कभी भी आर्टिकल द का यूज नहीं किया जाता, लेकिन यूके, यूएसए है ना, यूनाइटेड स्टेट जहाँ यूनाइटेड आ जाए, जहाँ पर किंगडम आ जाए, ऐसी कंट्रीज के आगे द का यूज किया जाता है। सो बोला जा रहा है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दैट, क्योंकि that the UK variant, UK का जो वेरिएंट है, वेरिएंट मतलब कह सकते हैं हम टाइप या वैरायटी कह सकते हैं, कि यूके में एक वेरिएंट पाया गया है इस वायरस का, has now been found in India, and इसे भी अब इंडिया में पाया गया है, इंडिया में भी ये मिला है। अंडरस्कोर करता है, अंडरस्कोर का मतलब होता है हाईलाइट करना, किसी चीज़ को हाईलाइट करना, उस पर ज़्यादा जोर देना, या हम कह सकते हैं एम्फसाइज करना, एम्फसाइज द इम्पोर्टेंस, ठीक है। तो ये एम्फसाइज करता है द पॉइंट, इस पॉइंट को, इस मुद्दे को, that easing off, ease off मतलब होता है, uh, बिकम लेस सीरियस या सीवियर, इसे हम कह सकते हैं बिकम लेस सीरियस या सीवियर, मतलब ढिलाई दे देना। So easing off on testing, tracing and containment, किसी, अ, मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है टेस्ट किया जाए, टेस्ट के बाद ट्रेस किया जाए, and then containment could prove dangerous, and ये काफ़ी डेंजरस प्रूव कर सकता है। सो बोला जा रहा है क्योंकि इसका एक जो वेरिएंट है इस वायरस का जो यूके में पाया गया था, अब ये इंडिया में भी फाउंड हो चुका है, मिल चुका है, जो एम्फसाइज करता है, हाईलाइट करता है इस पॉइंट को, इस मुद्दे को, दैट अगर हम, हम ढिलाई बरत देंगे, किसी चीज़ को सीरियसली नहीं लेंगे, किस पर बात की जा रही है कि टेस्टिंग को टेस्ट करना, देन उसे ट्रेस करना, ट्रेस मतलब क्या होता है, फाइंड आउट करना, एंड देन कंटेनमेंट, कंटेनमेंट मतलब क्या होता है, किसी चीज़ की, किसी को लिमिट कर देना, रोक देना। अभी मैंने बताया था कंटेनमेंट, अ, जोन के बारे में, सो उसे रोकना, लिमिट कर देना, कुड प्रूव, ये काफ़ी क्या प्रूव कर हो सकता है, डेंजरस, कि अगर हम इन सारी चीज़ों को पर ढिलाई बरत देंगे, इसे हम सीरियसली नहीं लेंगे, टेस्टिंग, ट्रेसिंग और कंटेनमेंट को, तो ये काफ़ी डेंजरस साबित हो सकता है। दिस म्यूटेंट, अब म्यूटेंट मतलब क्या होता है, वेरिएशन, इसका ये जो वेरिएशन है या वेरिएंट भी यहाँ पर हम कह सकते हैं। सो म्यूटेंट मतलब वेरिएंट या इसका जो टाइप है, ये स्पेशली ये जो वर्ड है ना म्यूटेंट, ये प्लांट एंड एनिमल स्पेशीज के लिए किया जाता है जो डिफरेंट होते हैं बाकी सारे स्पेशीज से, अ, जिनके जीन्स, अ, अलग होते हैं या चेंज हो जाते हैं। सो ये जो म्यूटेंट है जिसे आप वेरिएंट कह सकते हैं, ये जो टाइप है इज लाइकली, बिल्कुल, अ, लाइकली मतलब, अ, हम कह सकते हैं बिल्कुल समान है, to have initially travelled to several locations. And ये बोला जा रहा है कि इसकी जो चांसेस है, लाइकली मतलब यहाँ पर चांसेस कह सकते हैं कि इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये इनिशियली अगर ये इंडिया में आया है तो स्टार्टिंग में ही ये काफ़ी इसने ट्रैवल किया होगा सेवरल लोकेशंस पर, एक क्योंकि ये जो डिसीज़ है ये इन्फेक्शन से फैलती है, एक पर्सन से दूसरे, अ, पर्सन में फैलती है क्योंकि ये डिसीजेस कॉन्टेजियस है। Location before it was detected, so detect होने के पहले यहाँ पर अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये डिटेक्ट होने के पहले ही ये वायरस काफ़ी, अ, दूर तक ट्रैवल कर चुका होगा, मतलब काफ़ी लोगों में फैल चुका भी होगा, ऐसा अंदाज़ा ल-, लगाया जा रहा है। And <clears throat> there is likelihood, likelihood का मतलब भी यहाँ पर होता है, अ, चांसेस है, या हम कह सकते हैं पॉसिबिलिटी है यहाँ पर, या प्रोबेबिलिटी।
कि इसके काफ़ी चांसेस है that its footprint, footprint मतलब उनके पद चिन्ह may cover third countries from which India India continues to operate bubble flights. And यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसके जो पद चिन्ह है, फुटप्रिंट्स है, उसके जो मार्क्स है, ये कवर करते हैं थर्ड कंट्रीज को। थर्ड कंट्री मतलब ऐसी कंट्री जो ईयू यूरोपियन यूनियन के बाहर है, उन कंट्रीज को कहा जाता है थर्ड कंट्रीज। एंड क्योंकि ये जो थर्ड कंट्रीज है, इन थर्ड कंट्रीज से इंडिया का रिलेशन है, बिकॉज यहाँ पर जो बबल फ्लाइट्स है ये बबल फ्लाइट्स ऑपरेट करती है। अब बबल फ्लाइट्स मतलब क्या होता है, ऐसी कंट्री जिन्हों जिनके बीच में एग्रीमेंट होता है कि हाँ हमारे यहाँ से फ्लाइट आपके यहाँ जाएगी एंड आपके यहाँ से हमारे यहाँ आएँगी, उन फ्लाइट्स को हम बबल फ्लाइट्स कहते हैं। तो एक बार देख लेते हैं कि इस पैसेज का जिस्ट क्या है। सो बोला जा रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट है सभी राज्यों के लिए एंड सिटीजन्स के लिए कि वो एग्री करे जो गृह मंत्री की गाइडलाइंस है इस पर। एंड ये जो गाइडलाइंस है ये किस पर है, सर्विलेंस पर है, निगरानी रखने पर, कंटेनमेंट पर, मतलब कि ये जो डिसीज है इसे लिमिट करने पर, रोकने पर, एंड कॉशन मतलब सतर्कता बरतने पर। स्पेशली किसके लिए बोला जा रहा है, जनवरी मंथ के लिए, क्योंकि जनवरी मंथ में काफ़ी सेलिब्रेशंस होंगे, लोग घूमेंगे, खाएंगे, बाहर आउटिंग करेंगे, इसीलिए इस वजह से। अब बोला जा रहा है क्योंकि ये जो यूके का जो वेरिएंट है, मतलब ये जो कोरोना वायरस इसी का एक वेरिएंट, इसी का एक टाइप यूके में पाया गया है एंड ये इंडिया में भी मिल चुका है। एंड ये हाईलाइट करता है इस मुद्दे को, इस पॉइंट को, दैट अगर हम ईज ऑफ कर देंगे, मतलब ढिलाई बरत देंगे टेस्टिंग पर, टेस्ट करने पर, फिर फाइंड आउट और कंटेनमेंट पर, तो ये हमारे लिए काफ़ी डेंजरस साबित हो सकता है। अब इसका ये जो वेरिएंट है, टाइप है, ये आ, मतलब ऐसा अज्यूम किया जा रहा है कि ये फाइंड इंडिया में फाइंड होने से पहले ये काफ़ी जगह घूम कर आया होगा, मतलब काफ़ी लोगों तक ये डिसीज शायद इन्फेक्शन फैल चुका होगा डिटेक्ट होने के पहले। एंड इसके लाइकलीहुड मतलब कि चांसेस एंड पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि इसके जो पद चिन्ह है, फुट फुटप्रिंट है, ये कवर कर सकते हैं थर्ड कंट्रीज को। थर्ड कंट्री मतलब ऐसी कंट्री जो यूरोपियन यूनियन के बाहर है, फ्रॉम विच जिनका इंडिया, जिनसे इंडिया ऑपरेट करती है, ये जिनके बीच में इंडिया एंड ये थर्ड कंट्रीज के बीच में बबल फ्लाइट्स का ऑपरेशन चलता है। सो, आगे देखते हैं, the home ministry has recalled, recalled मतलब क्या है, फिर से याद दिलाया है, द ऑर्डर्स, ऑर्डर किसके, सुप्रीम कोर्ट ने जो दिए थे, किन, इन अ सुओमोटो, सुओमोटो मतलब ऑन इट्स ओन अकॉर्ड, अपने ही मन से, ऑन इट्स ओन अकॉर्ड हम कह सकते हैं, मतलब खुद से ही। अब जैसे सुप्रीम कोर्ट कब ऑर्डर देती है, जब कोई याचिका दायर की जाती है, जब कोई केस चलता है तब। लेकिन जब खुद से ही गवर्नमेंट कोई डिसीजन लेती है, कोई ऑर्डर, अ, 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 मतलब ऑर्डर <clears throat> देती है तो उसे हम कहते हैं यहाँ पर सुओ मोटो। सो खुद से ही जो सुप्रीम कोर्ट ने है, सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो मतलब खुद के ही अकॉर्ड से, खुद के ही मन से एक रिट पिटीशन, एंड यहाँ पर रिट का मतलब ही होता है कोर्ट का ऑर्डर, पिटीशन मतलब याचिका दायर करना, तो इस दोनों का मतलब हो जाएगा कोर्ट का ऑर्डर। इसे यहाँ पर लिख देते हैं सिंपल वर्ड्स में कोर्ट ऑर्डर। सो सुओ मोटो मतलब खुद के ही अकॉर्ड से एक ऑर्डर दिया है, कब? ऑन दिसंबर 18। देखिए सिर्फ दिसंबर होता तो इन आता, इस 18 डेट की वजह से ये ऑन आया है। सो दिसंबर 18 को कॉलिंग फॉर, कॉल फॉर का मीनिंग होता है डिमांड करना, एंड इसके और भी मतलब होते हैं जैसे कि रिक्वायर या नीड। सो यहाँ पर इसका जो मतलब है ये डिमांड करना। सो दिसंबर को डिमांड किया था for a strict adherence. Adherence मतलब होता है किसी चीज को ओबे करना, फॉलो करना, अनुपालन करना या पालन करना। सो ओबे ऑफ क्या, रूल या लॉ को ओबे करना, फॉलो करना, उसका पालन करना। Adherence to covid 19 appropriate behaviour, कि covid 19 का जो अप्रोप्रिएट बिहेवियर है उसे आप ओबे करें, मतलब कि मास्क पहने, सैनिटाइजर का यूज करें, इस तरीके से भीड़ वाले एरिया में ना जाए। सो ये जो अप्रोप्रिएट बिहेवियर रहेगा इसे आपको सभी को क्या करना है, फॉलो करना है, इसका पालन करना है। स्पेशली कब, during the new year celebration and new year celebration के दौरान स्पेशली ये चीज़ों का ध्यान हमें रखने की बात यहाँ पर की जा रही है। तो एक बार देख लेते हैं, बोला जा रहा है कि होम मिनिस्ट्री ने फिर से, जो गृह मंत्रालय है इसने फिर से हमें याद दिलाया है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो से खुद से ही एक ऑर्डर जारी किया था, एक याचिका दायर, याचिका मतलब एक ऑर्डर दिया था कि कब दिया था ये ऑर्डर, 18 दिसंबर को, इसी साल की बात की जा रही है। एंड यहाँ पर उसमें डिमांड की थी कि आपको स्ट्रिक्टली, मतलब स्ट्रिक्ट मतलब काफी कड़ी, मतलब स्ट्रिक्ट तरीके से आपको फॉलो करना है, ओबे करना है covid 19 के अप्रोप्रिएट बिहेवियर को, मतलब ज्यादा भीड़ में इकट्ठा नहीं होना है, मास्क पहनना, ये सारी चीजें, स्पेशली कब, न्यू ईयर सेलिब्रेशंस के दौरान। द कोर्ट वांटेड, क्योंकि कोर्ट चाहता था डिप्लॉयमेंट, डिप्लॉयमेंट मतलब क्या होता है, तैनात करना, of more police personnel, personnel मतलब लोग, पुलिस पर्सनल, पर्सनल के जो जवान हैं, एट प्लेसेस, ऐसी प्लेसेस में, वेयर, वेयर कब कहाँ यूज किया जाता है, प्लेसेस के लिए। तो यहाँ पर देखिए वेयर प्लेसेस के लिए, एंड व्हेन कब यूज किया जाता है, टाइम के लिए। सो यहाँ प्लेस की बात की जा रही है इसलिए वेयर का यूज किया है। सो, क्योंकि कोर्ट चाहता था कि वो तैनात करे बहुत सारे, मतलब ज्यादा से ज्यादा पुलिस पर्सनल को at the places where people are likely, मतलब ज्यादा चांसेस है लोगों के इकट्ठा होने के, गैदर कर होने के। Such as food courts, food courts मतलब क्या होता है, जैसे मॉल वगैरह में आप देखते हो फूड कोर्ट, छोटे छोटे रेस्टोरेंट्स होते हैं, या फूड कोर्ट्स मतलब जहाँ पर आपको रेस्टोरेंट्स जहाँ पर आपको सारी चीज़ें खाने की अवेलेबल होती है। ईटरीज मतलब जहाँ पर भी शॉप्स है, छोटी शॉप्स है, वेजिटेबल मार्केट्स में, and bus and train station. So यहाँ पर इन सभी प्लेसेस पर ज़्यादा निगरानी रखने की बात की जा रही है या पुलिस पर्सनल डिप्लॉय करने की बात की जा रही है। It made the valid observation, and ये जो ऑब्जर्वेशन था, ये जो निगरानी थी, ये बिल्कुल सही थी।
क्यों? क्योंकि दैट केयरलेस पीपल, ये जो केयरलेस पीपल होते हैं, इन्फ्रिंज, इन्फ्रिंज मतलब क्या होता है, किसी लॉ को, किसी रूल को ब्रेक करना, जिसका मतलब होता है उल्लंघन। एंड इन्फ्रिंज के लिए एक और वर्ड होता है B R E A C H, breach. Breach of law कहते हैं ना, मतलब उल्लंघन करना या ब्रेक करना, ठीक है। तो इन्फ्रिंज के लिए एक ब्रेक वर्ड, एंड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है गाइस आपके आने वाली एग्जाम्स के लिए। सो केयरलेस जो पीपल है, ऐसे लोग जो काफी केयरलेस है, इन्फ्रिंज करते हैं, ब्रेक करते हैं other citizens right to life. दूसरे जो सिटीजन्स है इनका जो राइट है, हक है राइट टू लाइफ का, इसे ये क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं इस लॉ को बाय इग्नोर करके, इग्नोर करके the use of mask and social distancing. Okay, social distancing और मास्क का यूज ना करके ये जो केयरलेस सिटीजन है, ऐसे सिटीजन जो बिल्कुल, अ, ध्यान नहीं रखते चीजों का, ये क्या करते हैं, ये जो लॉ है राइट टू लाइफ जो सभी सिटीजन्स के लिए, इस, अ, लॉ को ब्रेक करते हैं। वाइल वेरियस प्रोटोकॉल्स, प्रोटोकॉल्स मतलब हम कह सकते हैं, अ, रूल्स कह सकते हैं, हैड फेल्ड, बहुत सारे जो प्रोटोकॉल्स है ये फेल हो चुके हैं, रूल्स फेल हो चुके हैं to stop the virus spreading like the wild life due to lack of implementation. And ये जितने भी प्रोटोकॉल्स थे, जितने भी रूल्स थे जो कि गवर्नमेंट ने कहा गया था फॉलो करो, एंड ये फेल हो चुके हैं, फॉलो नहीं करते हैं कुछ लोग। एंड इसके वजह से ये जो वायरस था ये कैसे फे-, अ, फैल रहा था, like wild fire. Wild fire मतलब होता है जंगल में जैसे आग फैलती है ना जिस गति से, उस गति से ये जो है वायरस स्प्रेड हुआ था, क्योंकि लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन था, चीजें इम्प्लीमेंट नहीं की गई थी, चीजें यहाँ पर लागू नहीं की गई थी। सो यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ बोला जा रहा है कि काफी ये वैलिड ऑब्जर्वेशन था, क्योंकि ये जो केयरलेस लोग हैं, कुछ लोग हैं ना केयरलेस, बिल्कुल अब जो कॉशन पे नहीं कर रहे, सतर्कता नहीं बरत रहे, इनके वजह से ब्रेक हो रहा था, उल्लंघन हो रहा था। दूसरे जो अलग दूसरे सिटीजन्स हैं जो कि सारी, अ, सारी केयर कर रहे हैं, सारी रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, उनका जो राइट टू लाइफ, अ, जो एक रूल होता है, है ना, राइट ऑफ लाइफ, इसे ये जो ऐसे लोग थे जो केयरलेस थे, इसे इसका ये उल्लंघन कर रहे थे। कैसे? बाय इग्नोर करके, मास्क नहीं पहनना है, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो नहीं करना है, ये सारी चीजें करके। एंड बहुत सारे जो प्रोटोकॉल्स थे, जो लॉज थे, ये रूल्स थे, ये फेल हो गए थे। एंड ये जो वायरस था ये वाइल्ड लाइफ की तरह, वाइल्ड फायर की तरह, मतलब जंगल में जैसी आग जैसे फैलती है जिस गति से, उस गति से फैला था, क्योंकि ये सारी चीजें इंप्लीमेंट नहीं हुई थी। तो एक बार देख लेते हैं इस पैसेज का जिस्ट। बोला जा रहा है कि होम मिनिस्ट्री ने हमें फिर से याद दिलाया है कि कोर्ट ने अपने खुद के ही, अ, एक याचिका, अ, ब-, दायर की थी 18 दिसंबर को, एंड इसमें उसने ऑर्डर दिया था, किसने? कोर्ट ने, अ, सुप्रीम कोर्ट ने, कि आपको स्ट्रिक्ट फॉलो करना है covid 19 के अप्रोप्रिएट बिहेवियर को, मतलब मास्क पहनना है, सैनिटाइजेशन, सोशल डिस्टेंसिंग, सभी चीज़ों का ध्यान रखना है, स्पेशली न्यू ईयर के दौरान। एंड कोर्ट चाहता था कि वो डिप्लॉय करे ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस पर्सनल को ऐसी प्लेसेस जहां बहुत ज़्यादा चांसेस है कि लोग इकट्ठा होंगे। कब? न्यू ईयर सेलिब्रेशन की बात की जा रही है, जैसे ऐसी जगह जो फूड कोर्ट्स है, इटेरीज है जहाँ खाने पीने की चीज़ें मिलती है, वेजिटेबल मार्केट्स है, फिर बस स्टैंड है, ट्रेन स्टेशन है, यहाँ पर, अ, पुलिस तैनात करने की बात की जा रही है। एंड ये काफ़ी वैलिड ऑब्जर्वेशन था कि जो केयरलेस पीपल होते हैं इनकी केयरलेसनेस की वजह से दूसरों को दिक्कत होती है एंड दूसरे लोगों का ये जो राइट टू लाइफ है ये इसका उल्लंघन ये केयरलेस लोग करते हैं। कैसे? बाय इग्नोर करके, मास्क नहीं पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म को फॉलो नहीं करना, ये सारी चीज़ें करके। एंड इस वजह से सारे बहुत सारे जो प्रोटोकॉल थे ये फेल हो चुके थे। एंड ये जो वायरस था ये बिल्कुल वाइल्ड फायर, मतलब कि जैसे जंगल में आग फैलती है इस तरीके से फैल रहा था, क्योंकि सारी चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं की जा रही थी। आगे देखते हैं, the government was also mandated by the court. Mandate मतलब होता है ऑर्डर देना, मैंडेट का मतलब होता है ऑर्डर, तो यहाँ पर ऑर्डर्ड हो जाएगा, ऑर्डर्ड। सो गवर्नमेंट को भी एक ऑर्डर मिला था कोर्ट के द्वारा अंडर आर्टिकल 21। सो इस आर्टिकल 21 के तहत, अ, कोर्ट ने गवर्नमेंट को ऑर्डर दिया था टू इंश्योर, इंश्योर करे, सुनिश्चित करे दैट इट इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करना है सफिशिएंटली, सफिशिएंट मतलब, अम, अच्छी खासी, अ, अच्छी खासे अमाउंट में, इन इट्स हॉस्पिटल्स। इट्स मतलब किसके? गवर्नमेंट की यहाँ पर बात की जा रही है कि गवर्नमेंट इन्वेस्ट करे, निवेश करे यहाँ पर, अ, अच्छे खासे, अ, अच्छे खासा किस पर? हॉस्पिटल पर। And those of local administration acknowledging the right, and जो भी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के थे उन पर एक्नॉलेज करना। एक्नॉलेज का मतलब होता है एडमिट या एक्सेप्ट करना। So accepting the right to health and affordable treatment for all. तो ये जो राइट होता है सभी का कि राइट टू हेल्थ है कि सभी को अच्छी हेल्थ मिलनी चाहिए एंड अफोर्डेबल ट्रीटमेंट, सभी को अफोर्डेबल ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए, ऐसी ट्रीटमेंट जो सभी लोग अफोर्ड कर पाए। सो, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने ऑर्डर दिया था गवर्नमेंट को कि ये अच्छा खासा सफिशिएंटली निवेश करे हॉस्पिटल्स में एंड लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में। ओके, आगे देखते हैं, now that court is seized of. अब ये जो कोर्ट है ये सीज्ड ऑफ, सीज्ड ऑफ मतलब होता है, अ, पर्टिकुलर राइट ऑफ पोजेशन इसे कहते हैं, ये पर्टिकुलर हक कह सकते हैं हम यहाँ पर। सो सीज के बाद ऑफ का यूज किया जाता है। अब और एक सीज होता है S E I Z E seize, and इसका मतलब होता है कैप्चर करना या किसी चीज को, अ, ग्रेस्प करना हम कह सकते हैं, या ग्रैब कर लेना।
पा लेना, ग्रेस्प कर लेना, कैप्चर कर लेना। लेकिन सीज ऑफ मतलब होता है राइट ऑफ पोजेशन या हक कह सकते। अब क्योंकि ये जो कोर्ट है इसे हक है ऑफ द इशू, इशू का, states can be asked to individually report their compliance. And अब क्योंकि ये हक है किसके पास, राइट है कोर्ट के पास, सो कोर्ट एक इशू, एक नोटिस जारी कर सकता है जिसमें ये राज्यों को कहेगा कि इंडिविजुअली मतलब अकेले अकेले एक एक अपनी रिपोर्ट जो है उनके कॉम्प्लियंस की, कॉम्प्लियंस मतलब होता है द एक्ट ऑफ ओबेयंस जिसे हम कह सकते हैं, या ओबे करना। सो कॉम्प्लियंस के लिए यहाँ पर लिख देते हैं जिसका मतलब होता है ओबे करना। एंड ओबे किसे करना, फॉलो करना या अनुपालन करना किसी भी रूल को, किसी भी लॉ को हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्योंकि कोर्ट जो है इस सीज्ड ऑफ मतलब उसके पास एक राइट है, हक है कि वो स्टेट्स को कहे, पूछे कि आप इंडिविजुअली, आप अकेले अकेले रिपोर्ट दे कि कैसे आपने आ, ये जो है अनुपालन किया है, रूल्स का कॉम्प्लियंस किया है। व्हेन द बेंच, बेंच मतलब यहाँ पर पीठ होता है, पीठ कहते हैं हिंदी में, यहाँ हम कह सकते हैं ग्रुप ऑफ जजेस। तो ये जो बेंच है ग्रुप ऑफ जजेस है, takes it up up again in a month. And ये जो बेंच रहेगा ये फिर से इस चीज को, इस मुद्दे को हम इस मंथ में उठाएगा। Even with a steadily, steadily मतलब धीमी गति से धीरे धीरे, एक्सपांडिंग द बेस, एक्सपांड हो रहा है बेस किसका, मजबूत हो रहा है, of vaccinated individual. So vaccinated individuals जो होंगे ये अब बढ़ते जाएंगे, इनका जो बेस है ये मतलब वैक्सीनेटेड जो लोग होंगे ये बढ़ती जाएंगे। एंड ये जो सर्विलेंस होगी, निगरानी, एंड जो कॉशन होगी, सतर्कता आर एसेंशियल, बहुत ज्यादा जरूरी है। मतलब कि बोला जा रहा है, यहाँ से देख लेते हैं एक बार बोला क्या जा रहा है कि गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर दिया था अंडर आर्टिकल 21 गवर्नमेंट को ये सुनिश्चित करने के लिए कि वो अच्छा खासा इन्वेस्ट करे हॉस्पिटल्स में, and those of local administration, इन्हें भी कहा गया था कि अच्छा खासा इन्वेस्ट करे। एक्नॉलेजिंग, एक्सेप्ट करते हुए क्या ये बात को कि सभी का हक है राइट टू हेल्थ, हेल्थ अच्छी हेल्थ एंड अच्छी ट्रीटमेंट, अफोर्डेबल सस्ती ट्रीटमेंट, ये सभी का हक है। इस बात को एक्सेप्ट करते हुए आपको क्या करना है, इन्वेस्ट करना है, ऐसा कोर्ट ने कहा था गवर्नमेंट को। अब नाउ क्योंकि अब कोर्ट के पास seize of, court is seize of मतलब कि कोर्ट के पास एक राइट है, हक है कि वो स्टेट से आस्क करे, पूछे कि आप इंडिविजुअली अकेले अकेले हर एक राज्य हमें क्या दे, रिपोर्ट दे कि उन्होंने कैसे कॉम्प्लियंस किया है, मतलब रूल को ओबे किया है, फॉलो किया है। जब एंड ये सब चीजें कब मांगी जाएगी, ये रिपोर्ट कब मांगी जाएगी, जब ये पीठ मतलब जो ग्रुप ऑफ जजेस है इस बात को फिर से, इस मुद्दे को फिर से उठाएंगे इस मंथ में, या एक किसी हर एक मंथ में बोला जा सकता है। So even with a steadily, ये जो ग्राफ है ये स्टेडिली एक्सपांड हो रहा है, base of vaccinated individual, individual जो होंगे वैक्सीनेटेड जिनका टीकाकरण हो चुका होगा, ये धीरे धीरे एक्सपांड होगा। एंड सर्विलेंस और कॉशन, सतर्कता की हमें यहाँ पर जरूरत होगी। अब बोला जा रहा है गवर्नमेंट शुड सीज, सीज अब यहाँ पर इसका जो मीनिंग होगा ना ये वाला होगा, ग्रेस्प करना या ले लेना या ग्रैब कर लेना। सीज मतलब इस अपॉर्चुनिटी को ये इसका फायदा उठाए, ग्रैस्प करे, इसे ग्रैब करे। Presented by the pandemic and government ने इस अपॉर्चुनिटी को क्या उठाना चाहिए, इसे सीज कर देना चाहिए, ग्रैस्प करने देना चाहिए and set up a public health backbone. इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठ-, उठाते हुए, मतलब ये इस पैंडमिक वैश्विक महामारी के वजह से गवर्नमेंट को एक रीजन मिल गया है कि वो सेटअप करे, बनाए एक पब्लिक हेल्थ बैकबोन, एक ऐसा सेटअप, अ, जो पब्लिक हेल्थ बैकबोन हो इन ऑल स्टेट, सभी राज्यों में, इन सिटीज में एंड रूरल एरियाज में, to do the monitoring, monitoring करने के लिए, ऑब्जर्वेशन, निगरानी रखने के लिए। सो, एक बार देख लेते हैं कि गवर्नमेंट को कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया गया है आर्टिकल 21 के द्वारा कि आप, अ, इन्वेस्ट करें सफिशिएंटली हॉस्पिटल में, एंड बोला जा रहा है ये चीज़ को एक्सेप्ट करते हुए, क्योंकि सभी लोगों का, सभी सिटीजन का हक होता है अच्छी हेल्थ पर एंड अफोर्डेबल ट्रीटमेंट पर। अब क्योंकि यहाँ पर कोर्ट के पास राइट है, राइट ऑफ पोजेशन है कि ये सभी राज्यों से पूछे कि इंडिविजुअली आप आपकी रिपोर्ट दिखाइए कि आपने कैसे कॉम्प्लियंस किया है, कैसे रूल्स को फॉलो किया है। जब ये जो बेंच होगा, ग्रुप ऑफ जजेस, अ, मीटिंग लेंगे या बैठेंगे इस मंथ में। सो इवन विथ कि स्टेडिली धीरे धीरे ये जो वैक्सीनेटेड इंडिविजुअल्स है, ऐसे इंडिविजुअल जिनका टीकाकरण हो गया है, ये बढ़ते जाएँगे, लेकिन सर्विलेंस मतलब कि निगरानी और कॉशन, सतर्कता की भी यहाँ पर जरूरत होगी। एंड गवर्नमेंट ने इस अपॉर्चुनिटी को सीज करना चाहिए, ग्रैब कर लेना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट को एक बहाना मिल गया है कि ये एक अच्छा पब्लिक हेल्थ बैकबोन सेटअप करे, ताकि ऐसी कोई, अ, अ, इमरजेंसी आती है, है ना, इसलिए एक पब्लिक हेल्थ, लोगों के हेल्थ के लिए बैकबोन, बैकबोन मतलब हम कह सकते हैं एक, एक सेटअप हो कि कभी भी अगर ऐसी कुछ, ऐसा कुछ हो जाता है तो लोगों के लिए सारी चीज़ें, फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो सभी राज्यों में, सभी सिटीज़ में, सभी गाँव के ग्रामीण इलाकों में, टू डू मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग करने के लिए। So this will have the twin advantage of rapidly advancing universal health coverage through health and wellness center. And इसका जो होगा ये दोहरा फायदा होगा, ट्विन मतलब दो होता है, दोहरा फायदा होगा कि ये जो रैपिडली काफी तेज गति से एडवांस हो रहा है, बढ़ रहा है यूनिवर्सल, अ, सार्वभौमिक हेल्थ, अ, हेल्थ कवरेज, कैसे, through health and wellness centre, health and wellness centre के द्वारा, जहां पर वेलनेस सेंटर मतलब जहां पर सारी फैसिलिटीज हो। So guys, this was all about today's editorial. Let's move forward. And यहाँ पर आपके लिए कुछ क्वेश्चंस है एंड ये जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं ये सारे आपके प्रीवियस EDITORIAL, मतलब कि जो लास्ट EDITORIAL हमने डिस्कस किया था उसी के होते हैं, ताकि वो जो EDITORIAL है उसके मेन पॉइंट्स यहाँ पर आपके रिवाइज हो जाए। सो यहाँ पर आपको बताना है कि इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। As you can see this sentence has been divided into four parts A, B, C and D, and आपको यहाँ पर बताना है इसके किस पार्ट में एरर है। And if this sentence is error free your answer should be option number E, that is no error.
So let's check guys the linkages, linkages, link मतलब कनेक्शन। सो लिंक की बात की जा रही है, कनेक्शन की बात की जा रही है। Among planning, implementation and reporting mechanism will be tested. So यहाँ पर देखिए एरर आपको आई होप, uh, ए में मिल गया होगा। अब यहाँ पर देखिए प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन एंड रिपोर्टिंग, यहाँ पर तीन चीजों की बात की जा रही है। एंड जब मोर देन, uh, दो, मतलब दो से ज्यादा चीजों की बात की जा रही है तब अमंग का यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ये अमंग सही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर इनके लिंक की बात की जा रही है, इनके बीच में जो लिंक है, इनके बीच में जो कनेक्शन है, या जिसे हम कह सकते हैं रिलेशन। एंड जब बात रिलेशन की होती है तब हम इन चीजों को अलग-अलग नहीं मानते, इनको एक ही मानेंगे क्योंकि इनके बीच में एक लिंक है, है ना। यहाँ पर क्या होता है, अमंग मतलब इनके बीच में, इनके बीच में नहीं है, ये सारी चीजें लिंक्ड है, इसलिए यहाँ अमंग नहीं आएगा, यहाँ पर बिटवीन ही आएगा क्योंकि यहाँ पर लिंक या कनेक्शन की बात की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहाँ बोला जा रहा है checking and reporting of all adverse events. Events यहाँ पर क्या हो जाएगा, नाउन, तो एडवर्स यहाँ पर हो जाएगा एडजेक्टिव, है ना। चेकिंग एंड रिपोर्टिंग ये दोनों यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल है, यहाँ पर ये दोनों सब्जेक्ट की तरह काम कर रहे हैं। तो यहाँ बोला जा रहा है कि checking and reporting of all adverse events immediately, immediately कब, अब इमीडिएटली यहाँ पर एडवर्ब हो जाएगा क्योंकि चेकिंग एंड रिपोर्टिंग कैसी होगी, इमीडिएटली होगी। And days, days after the vaccination, vaccination noun है टी आई ओ एन, इसलिए आर्टिकल द इज एसेंशियल, ये काफी कैसा है, एसेंशियल है, एसेंशियल यहाँ पर एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। सो, आपको एरर लग रहा होगा इस पार्ट में इज में कि इज यहाँ पर बिल्कुल गलत है क्योंकि ये जो इज है, इज का सब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, इज का सब्जेक्ट ये है चेकिंग एंड रिपोर्टिंग, लेकिन ये जो सब्जेक्ट है ये बिल्कुल सिंगुलर सब्जेक्ट है क्योंकि चेकिंग एंड रिपोर्टिंग यहाँ पर अलग-अलग नहीं लिया जा रहा है। चेकिंग एंड रिपोर्टिंग यहाँ पर एक ही सब्जेक्ट माना जा रहा है, इसलिए यहाँ पर ये जो वर्ब है ये बिल्कुल सही है, यहाँ पर कोई गलती नहीं है।
जैसे होता है ना slow and steady, slow and steady wins the race कहते हैं हम। सो, यहाँ पर जिस, जिस तरह स्लो एंड स्टडी को हम एक ही सब्जेक्ट मानते हैं, इसलिए ये जो वर्ब है ये वर्ब कैसा यूज किया है, सिंगुलर यूज किया है। इस, इसी तरीके से चेकिंग एंड रिपोर्टिंग यहाँ पर बिल्कुल सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए जो वर्ब is है ये बिल्कुल यहाँ पर सही है। So this sentence contains no error, so option number E would be the correct choice. Next question. So guys I hope सभी को एरर मिल चुका होगा एंड लास्ट EDITORIAL जितने भी स्टूडेंट्स ने देखा होगा उन्हें ये एरर मिल चुका होगा। So as the plan is to vaccinate, जो प्लान है, प्लान नाउन है, आर्टिकल द का यूज किया गया है। इस टू वैक्सीनेट, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये इन्फिनेटिव कहलाएगा। कि प्लान है वैक्सीनेट करना, टीकाकरण करना, कितने 300 मिलियंस को, एन एरर यहाँ पर होगा। ये मिलियंस नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ मिलियन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मिलियन, बिलियन, थाउजेंड, हंड्रेड सभी के पहले अगर कोई भी नंबर आ जाता है 1 2 3 4 500 300, तब ये सिंगुलर यूज किया जाता है, मिलियंस नहीं मिलियन। जैसे यहाँ पर देखेंगे 600 मिलियन, 400 मिलियन, जैसे कि हम कहते हैं फोर थाउजेंड्स नहीं करते, कहते 4000, 3000, 200 कहते, टू हंड्रेड्स नहीं कहते। इसी तरीके से नंबर आने की वजह से ये सिंगुलर होगा, ना कि प्लूरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो, यहाँ पर अगर बात करें this exercise should therefore look, should आया है, शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज की जाती है। सो, बोला जा रहा है कि ये जो एक्सरसाइज है शुड देयरफॉर, इसीलिए look at, and look at एक फ्रेजल वर्ब होता है जिसका मतलब होता है थिंक ऑन, किसी चीज पर सोचना। लुक एट मतलब देखना भी होता है, किसी की तरफ हम आईज घुमाकर देखते हैं उसे भी लुक एट कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर बोला जा रहा है थिंक, पर्टिकुलर किसी पॉइंट पर सोचे। थिंक एट टू क्रिएट, यहाँ पर देखिए ये टू के साथ वी वन ये वर्ब हो जाएगा, ये क्रिएट यहाँ पर वर्ब है क्योंकि टू के साथ आ रहा है तो टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जिसे इन्फिनेटिव। लेकिन यहाँ पर ये लुक एट एक फ्रेजल वर्ब है एंड एट क्या है, एट यहाँ पर एक प्रीपोजिशन है एंड प्रीपोजिशन के बाद कभी भी वर्ब का यूज नहीं किया जाता, डायरेक्ट वर्ब नहीं आता, प्रीपोजिशन के साथ हमेशा नाउन आएगा। अब इस क्रिएट वर्ड तो सही है, इसका नाउन कैसे बनाएँगे, तो इसका आईएनजी फॉर्म बना देंगे, क्या बन जाएगा, क्रिएटिंग, जिसे हम जेरंड कहते हैं, है ना। So the exercise should therefore look at to create नहीं आएगा, क्रिएटिंग। क्यों? क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद नाउन आएगा एंड इस वर्ब का नाउन फॉर्म होगा ING form, creating. So look at creating additional storage capacity at this facilities. So guys this was all about today's session. Thank you very much. My name is Neelam. Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much.